संपत्ती को लेकर मा बेटे और भाई भाई की रिस्ते को किया तारतार संगी बेटे ने अपने छोटे भाई और मा को तलवार से काटा गंभी रूप से जखमी मा बेटे का अस्पताल में चल रहा उपचार सहरसा जले के बलवा हाट थाना शेतर के रामपूर गाउं की घटना सहरसा से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां आज एक सन की बेटे ने अपने मा और चोटे भाई को तलवार से काट कर गंभी रूप से जखमी कर दिया आनल फारन में परिजनों ने दोनों जखमी को सदर अस्पताल में करवाया भरती जहां दोनों जखमी इलाज रत है घटना सहरसा जले के बलवा हाट थाना शेतर अंतरगात रामपूर गाउं के वार्ड नमबर साथ की है सूचना मिलते ही पुलिस घटना इस्थल पर पहुंची और मामले की जाच में जुटी है मामला संपत्ती को लेकर विवाद बताया जा रहा है प्राप्त जानकारी के अंजार दोनों जखमी में एक जखमी का नाम संजय कुमार सिंग है जिसकी उम्र तकरीवन 40 साल है और दूसरा जखमी 75 वर्षिय गुलाब देवी संजय कुमार सिंग की मा है दोनों को जखमी करने वाला कोई और नहीं संजय कुमार सिंग का बड़ा भाई अजय कुमार सिंग बताया जा रहा है एक दिन पहले ही आजय सिंग की मा अपने चोटे बेटे संजय और पत्र बदू हेमा सिंग के साथ दिल्ली से घर पहुँची सुबह घर में साफ सफ़ाई के समय ही विवाद हुआ और घर में रहने वाला बड़ा बेटा आजैस सिंग अपनी मा और चोटे भाई संजैस सिंग पर तलवार से हमला कर दिया सेहरसा से संतोस मंडल की डिपोर्ट कि अपना जीब को पारजन करते हैं तो हम लोग घर के साफ सफाई कर रहे थे अपना तुम लोग अजैसी मेरा बड़ा हुआ है तुम लोग कोई हिसे नहीं यहां से भागो सारा कुछ मेरा है है नहीं है उपनाouch काट देंगे सब को सबवार लेके हम मेरा विकार दिया गर्दन पर मारा गर्दन की लग की हाथ में लगा और मा की हात भी कार दिया वह इक हॐसे और कून मारा है अजय कुमार से कून अपके वह बड़ा भाहि है दो मेरा अफर दुमन अब आदा वेन उसके हां से जमीन बेचा है वो सब बड़े पैसा वला है उसका कहता है ना पुलिस मेरा पर कुछ करेगा ना कुछ होगा सब थाना उनसर मेरा मैनेज है क्या ना मुआपका संजय कुमार्फी घर सरजा पंचैत रामपूर को वाड नम्मर साथ क्या हुआ बता ये तो क्या मामला है कल रात हम लोग दिली से आयते हैं अपने पती के साथ और मेरी साथ सुमा के साथ और सुबह में साथ सभाई करवा रहते हैं जाते महार उनना ही में मेरा वैसर दलवार लेके पती का हाथ करना अंगुली सब कार्ट दिया अभी अब लोग सजर उसकार में इलाइट करवार में आए क्या क्या नाम हो आपका नहीं माती है